कह रहा है कि वायु में दो तरंगों दो तरंगों के तरंगदैर्ध्यों का अनुपात तीन संबंधे पांच है, इन तरंगों की आवृत्तियों का अनुपात होगा। तो दोस्तों जो एक से दस तक का जो न्यूमेरिकल का वीडियो चला है उसमें मैंने बताया होगा कि अनुपात से, ठीक है, क्या अनुपात से कि आवृत्ति, फिर तरंगदैर्ध्य, तरंगदैर्ध्य और आवर्तकाल, और क्या आवर्तकाल, इन सबसे किसी एक का अनुपात दिया हो और दूसरे का अनुपात पूछे तो सेम क्या करते हैं, अनुपात को पलट देते हैं। क्या करते हैं, अनुपात को पलट देते हैं। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन में तरंगदैर्ध्य का अनुपात दिया है, तरंगदैर्ध्य का अनुपात दिया है कितना, तीन संबंध है पांच। पूछा है किसका, पूछा है हम लोग को किसका, आवृत्ति का अनुपात पूछा है, आवृत्ति का अनुपात। तो इस अनुपात को क्या करिए, पलट दीजिए, तो कितना हो जाएगा, पांच संबंधे तीन। कितना हो जाएगा, पांच संबंधे तीन। तो जो ग्यारह नंबर क्वेश्चन है इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, पांच संबंधे तीन, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, जो ग्यारह का ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है उसका ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट है, पांच संबंधे तीन। तरंगदैर्ध्य का अनुपात दिया था तीन संबंधे पांच, अनुपात को उलाट दीजिए, पांच संबंधे तीन आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तरंग से संबंधित या ध्वनि से संबंधित कोई भी अनुपात दे, आप किसी दूसरे का अनुपात पूछे तो आप सीधा उसका क्या करिए, उल्टा कर दीजिए। इतना क्लियर है। चलिए बारह नंबर सवाल देखते हैं। बारह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, सुनिएगा। कह रहा है कि एक रेडियो प्रसारण केंद्र से 40 मेगा हर्ट्ज की विद्युत चुंबकीय तरंगों को प्रसारित किया जाता है। यदि विद्युत चुंबकीय तरंगों की चाल तीन गुणे दस घात छह मीटर पर सेकेंड हो तो इन तरंगों की तरंगदैर्ध्य होगी। देखिए क्या क्या दिया है, तरंगदैर्ध्य पूछा है, तरंगदैर्ध्य पूछा है और क्या क्या दिया है क्वेश्चन में, तो उसको नोट कर लेते हैं। दिया है 40 मेगा हर्ट्ज की आवृत्ति, यानी एन का मान दिया है कितना, 40 मेगा क्या हर्ट्ज। इतना क्लियर है। फिर दिया है क्या, तरंग के, उन तरंगों की चाल दिया है कितना, यानी v का मान दिया है कितना, तीन गुणे तीन गुणे दस घात आठ मीटर पर सेकेंड। पूछ रहा है कि इसका जो तरंगदैर्ध्य होगा वो कितना होगा। तो इस लेसन में एक फार्मूला याद कर लीजिए आप लोग, v बराबर v बराबर n इंटू लेमडा, ठीक। और, और याद करना है फार्मूला तो एक ये याद कर लीजिए n बराबर वन अपान टी, और एक याद कर लीजिए t बराबर two pi under root L upon G.
इन्हीं तीन फार्मूलों का यूज होगा इस लेसन में, इसी पे आपका न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाएंगे। इतना क्लियर है? तो चलिए निकालते हैं लेमडा का, अरे सॉरी, हाँ लेमडा का मान यानी तरंगदैर्ध्य का मान निकालते हैं। क्वेश्चन में दिया है, आवृत्ति दे दिया है, आपका तरंग की चाल दे दिया है, पूछ रहा है तर-, तरंगदैर्ध्य, तो सिंपल है भाई, चाल, आवृत्ति और तरंगदैर्ध्य में अनु-, रिलेशन, यही फार्मूला हम लोग का रिप्रेजेंट करता है। इसमें से दो का मान पता है, एक का मान निकालना है तो निकाल लेंगे आसानी से ही। तो चलिए लेमडा का मान निकालना है तो यहाँ से कौन सा फार्मूला निकल के आ जाएगा, लेमडा बराबर कौन सा फार्मूला आ जाएगा, लेमडा बराबर क्या आ जाएगा, वी अपान एन, यानी तरंग की चाल बटा में आवृत्ति। इतना क्लियर है? देखिए जो v का मान है वो मीटर पर सेकेंड में है मात्रक, और जो n है वो मेगा हर्ट्ज में है, तो मेगा हर्ट्ज को हर्ट्ज में चेंज कर लेते हैं हम लोग, ठीक। तो देखिएगा एक मेगा में दस घात छह होता है, ठीक है। अब वो उसके आगे जो भी मात्रक लगा है, यानी एक मेगा मीटर बोले तो उसका हो जाएगा दस घात छह मीटर, एक मेगा सेकेंड बोले तो उसका मतलब हो जाएगा दस घात छह सेकेंड। वैसे ही एक मेगा हर्ट्ज का मतलब दस घात छह हर्ट्ज, तो चालीस मेगा सेकेंड, चालीस मेगा हर्ट्ज है तो क्या हो जाएगा, चालीस गुणे दस घात छह, और उसके बाद से क्या बच जाएगा, हर्ट्ज। मेगा के स्थान पे मेगा का मतलब क्या होता है, दस घात छह, ठीक है। ये मात्रा को तो चेंज करना नहीं है। तो चलिए निकालते हैं लेमडा का मान। तो लेमडा, लेमडा का मान निकालने के लिए फार्मूला यूज करेंगे कौन सा, लेमडा बराबर वी अपान एन। तो लेमडा बराबर वी अपान एन, वी का मान कितना है तो तीन गुणे दस घात आठ बटा एन का मान कितना है तो चालीस गुणे दस घात छह। इतना क्लियर है? चलिए तो तीन बटा कितना हो जाएगा चालीस, तीन बटा चालीस, या इसको और छोटा कर सकते हैं, भाग को और छोटा करने के लिए इस चालीस को भी क्या लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, चार गुणे दस लिख सकते हैं, चार गुणे दस लिख सकते हैं, चालीस हो जाएगा। ये देखिए समझ लीजिए यहीं पे दस और ये दस घात छह है, आधार सेम है तो घातें जुट जाएंगी, तो कितना हो जाएगा दस घात सात हो जाएगा, और ऊपर कितना है गुणे दस घात आठ। इतना क्लियर है? तो चलिए इसको और आगे सोल्व करते हैं तो हो जाएगा तीन बटा चार गुणे दस घात आठ गुणे दस घात माइनस सात। इतना क्लियर है? अब भाग करिए, तीन में चार से भाग करिए तो कितना हो जाएगा, तो भाग तो जाएगी नहीं, पॉइंट बढ़ाएंगे तीस होगा, कितनी बार भाग जाएगी तो सात चौक अट्ठाईस, यानी सात बार जाएगी। पहले तो दशमलव लगाए हैं, ठीक।
हम्म, यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं, लेमडा का मान निकल के आ रहा है ना, लेमडा बराबर इतना हुआ, ठीक। तो लेमडा बराबर फिर कितना हो गया, तो इसमें भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, पहले तो दशमलव लगाएंगे, तीस होगा, सात बार भाग जाएगी, सात चौक अट्ठाईस, तीस में से अट्ठाईस घटाएंगे दो बचेगा, फिर एक जीरो बढ़ के कितना हो जाएगा बीस, तब कितनी बार भाग जाएगी, चार बार, चार पाँच छः बीस, पांच बार जाएगी, तो कितना हो जाएगा zero point seven five into ten to the power आठ में से सात घट जाएगा, कितना हो जाएगा वन, वन का मतलब लिखो या ना लिखो सेम है। तो अब क्या हो जाएगा, लेमडा बराबर कितना हो जाएगा, दस से गुणा करेंगे तो जितना भाई जितना जीरो रहता है उतना पॉइंट खिसकता है किधर, दाएं की तरफ, तो एक जीरो है तो एक पॉइंट खिसक जाएगा, तो कितना हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव, और लेमडा का मान मात्रक क्या हो जाएगा मीटर। इतना क्लियर है। तो लेमडा का मान कितना आ गया सेवन पॉइंट फाइव मीटर। तो जो हम लोग की जो आवृत्ति है इतना हर्ट्ज की और इतने चाल से चल रही है, उसका तरंगदैर्ध्य कितना होगा, तो सेवन पॉइंट फाइव मीटर होगा। आशा करता हूं सबको समझ में आया होगा, बहुत ही आसान था, ठीक है। बस फॉर्मूला याद रखिए और जो दिया है उसको नोट करिए, और जो पूछ रहा है उसके अनुसार अपने फॉर्मूले को क्रिएट करके आप मान रख के हल करिएगा, आ जाएगा। बहुत ही आसान था। V का मान हम लोगों ने सिर्फ चेंज किया है, अरे सॉरी एन का मान चेंज किया है, V का मान सेम है, बस क्या करना है इसको कैलकुलेशन करने कर देंगे तो आपका लेमडा का मान निकल के आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन कौन सा सही है। तो बारह का ऑप्शन क्या है, सेवन पॉइंट फाइव मीटर, सेवन पॉइंट फाइव मीटर आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ठीक है। जो बारह नंबर क्वेश्चन है उसका ऑप्शन नंबर ए क्या है हम लोग का सही है। सेवन पॉइंट फाइव मीटर की मीटर लंबी क्या होगी उसकी तरंगदैर्ध्य होगी। इतना क्लियर है तो नोट करिएगा। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो देखिएगा तेरह नंबर क्वेश्चन, ठीक है। तेरह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है सुनिएगा। कह रहा है कि यदि एक सरल लोलक को एक ऐसे स्थान पर ले जाया जाए जहां जी का मान बीस परसेंट से कम, सॉरी दो परसेंट से कम हो, दो परसेंट से कम हो, तब आवर्तकाल होगा, तब आवर्तकाल होगा। तो देखिएगा भाई फॉर्मूला होता है आवर्तकाल बराबर two pi under root L upon G. तो यहां से इसको कंटे, इसको स्थिर रख दिया जाए और एल को स्थिर रख दिया जाए तो आपका जो टी बराबर आएगा वो कितना आ जाएगा under root one upon G, यानी टी बराबर वन अपान जी, यानी जो टी है वो जी के क्या है, सॉरी जो जी है वो टी के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती।
है, अर्थात जी का मान बढ़ेगा तो आवर्तकाल क्या होगा, घटेगा। यदि जी का मान कम होगा तो आवर्तकाल क्या होगा, बढ़ेगा। तो इससे तो ये क्लियर हो रहा है कि जो आवर्तकाल होता है वो जी के क्या होता है, यानी गुरुत्वाकर्षण के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी जहां भी अगर जी का मान अधिक होगा वहां पे आवर्तकाल आपका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। फिर यदि जहां पे जी का मान कम होता है वहां पे आवर्तकाल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो इसमें क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि यदि जी का मान दो, दो परसेंट से कम हो, दो परसेंट से कम हो यानी मान लेते हैं दो परसेंट से मतलब एक परसेंट हो, तब क्या होगा, तो तब क्या हो जाएगा, एक परसेंट मान लेते हैं तो इसका मतलब क्या आ जाएगा, एक ही आएगा ना, कितना आएगा, एक ही आएगा टी का मान। यानी जो टी का मान होगा वो एक परसेंट क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक परसेंट अधिक हो जाएगा। यानी जब भी जी का मान दो परसेंट से कम कर, दो परसेंट से कम करते हैं, जी का मान दो परसेंट कम, दो परसेंट से कम करते हैं तो टी का मान यानी जो आवर्तकाल होता है वो एक परसेंट क्या हो जाए, क्या होता है, बढ़ जाता है। क्या होता है, बढ़ जाता है। तो इसलिए जो तेरह नंबर सवाल है उसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी, एक परसेंट अधिक हो जाएगा। यानी जो तेरह नंबर सवाल है उसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक परसेंट क्या हो जाएगा, ये अधिक हो जाए, हो जाएगा क्या, आवर्तकाल। ठीक है, आवर्तकाल और जी के बीच कैसा रिलेशन होता है, तो व्युत्क्रमानुपाती का होता है। यानी जी का मान बढ़ेगा तो टी का मान कम होगा, यदि जी का मान कम होगा तो टी का मान अधिक होगा। इतना क्लियर है, इतना क्लियर है तो चलिए चलते हैं चौदह नंबर सवाल की तरफ। जो चौदह नंबर सवाल है सुनिएगा क्या कह रहा है। कह रहा है कि एक्स किरणों की तरंगदैर्ध्य एक एंगस्ट्राम है, यदि एक्स किरणों की चाल तीन गुणे दस घात आठ मीटर पर सेकेंड हो तो आवृत्ति होगी। देखिएगा सिंपल सा है, वही फार्मूला करे ना कि एक ही फार्मूला याद कर लीजिए, लेमडा अरे सॉरी we बराबर क्या, एन इंटू लेमडा या एन, लेमडा इंटू एन। एक तो ये फार्मूला एकदम कंठस्थ कर लीजिए आप लोग, ठीक है, इसी पे ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं। तो देखिए क्या दिया है, पहले तो एक्स किरण की जो तरंगदैर्ध्य दिया है वो कितना दे दिया है, यानी लेमडा का मान एक्स किरण का जो लेमडा का मान दिया है यानी तरंगदैर्ध्य का वो कितना दे दिया है, एक एंगस्ट्राम तरंगदैर्ध्य दे दिया है ना, हाँ। और उसके बाद से इसकी चाल दे दिया है कितना, तीन गुणे दस घात आठ मीटर पर सेकेंड। पूछ रहा है इसकी आवृत्ति, क्या पूछ रहा है, आवृत्ति, यानी v का मान दे दिया है, लेमडा का मान दे दिया है, पूछ रहा है n। तो सिंपल से निकाल सकते हैं, एकदम आसानी से निकाल सकते हैं, कर पाएंगे आप लोग। चलिए देखते, चलिए करते हैं यहाँ पे, देखिएगा आप लोग। पहले तो इसको चेंज कर लेते हैं, एक एंगस्ट्राम, इसको चेंज कर लेते हैं हम लोग मीटर में, तो एक एंगस्ट्राम में कितना होता है, दस घात माइनस दस, और तरंगदैर्ध्य का मात्रक मीटर होता है। इतना सबको क्लियर है। तो चलिए एन का मान निकालते हैं। तो यहाँ से एन का मान निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वी अपान लेमडा हो जाएगा ना। यहाँ से एन का मान निकालेंगे तो वी अपान लेमडा हो जाएगा। अब v का मान कितना दिया है, तो तीन गुणे दस घात, तीन गुणे दस घात आठ, और लेमडा का मान कितना दिया है, दस घात माइनस दस। तो इसको ऊपर ले जाएंगे तो घात क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी, यानी प्लस में हो जाएगी। तो कितना हो जाएगा, दस घात दस, तब आ जाएगा तीन गुणे दस घात कितना, दस आठ अठारह, और एन है ना, आवृत्ति का मात्रक क्या होता है, हर्ट्ज, हर्ट्ज। तो आसान है ना, बहुत ही आसान है, बहुत बहुत आसान है, ठीक है। तो एन का मान कितना आ गया, तीन गुणे दस घात आठ हर्ट्ज। तो ऑप्शन मिलाइए आप लोग, ऑप्शन देखिए, ऑप्शन देखिए, ऑप्शन, ऑप्शन आपका बी, आपका बी मैच कर रहा है, तीन गुणे दस घात आठ, अठारह है ना भाई, अठारह, दस घात अठारह हर्ट्ज, ठीक है, दस आठ अठारह, बहुत हम लिखने में मिस्टेक कर जा रहे हैं, ठीक ना, दस घात अठारह। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा मैच किया, बी वाला मैच किया। कौन सा मैच किया, बी, <coughs> बी वाला मैच किया। तो चौदह नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी हम लोग का क्या है, करेक्ट है, सबको समझ में आया है, बहुत ही आसान है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं पंद्रह नंबर सवाल की तरफ। पंद्रह नंबर क्वेश्चन सुनिएगा क्या कह रहे हैं। कह रहा है कि एक सेकेंड लोलक को ऐसे ग्रह ले जाया जाए जहां पे गुरुत्वीय त्वरण जी का मान पृथ्वी के अपेक्षा एक बटा नौ है, पृथ्वी की अपेक्षा एक बटा नौ है, यहाँ दोलन का आवर्तकाल होगा। देखिएगा कोई लोलक है उसको पृथ्वी से उठा के किसी और ग्रह पर ले जाया जा रहा है, और वो भी कैसा लोलक है, तो सेकेंड लोलक है। ध्यान दीजिएगा, सेकेंड लोलक, सेकेंड लोलक की मैंने परिभाषा भी बताया है कि ऐसा लोलक जिसका लोलक, जिसके लोलक की डोरी की लंबाई एक मीटर हो और उसका आवर्तकाल कितना हो, दो सेकेंड हो, उसको कहते हैं क्या, सेकेंड लोलक। इतना क्लियर रखिएगा बात। तो कह रहा है कि इसको दूसरे ग्रह पे ले जाया जा रहा है जहां पे जो जी का मान है, गुरुत्वीय त्वरण का मान है, वो पृथ्वी के गुरुत्वीय से एक बटा नौ है, एक बटा नौ है ना, हाँ एक बटा नौ है। तो वहां पे जो वो सेकेंड लोलक है उसका आवर्तकाल कितना होगा, आवर्तकाल कितना होगा। तो मान लेते हैं पृथ्वी पर आवर्तकाल कितना होगा, यानी पृथ्वी पर कितना, टी वन को मान लेते हैं कितना होगा, तो टू पाई एल अपान क्या होता है, जी होता है। और पृथ्वी पे क्या होगा, हाँ सेम, इतना क्लियर है।
इतना होगा कहाँ पे, पृथ्वी पे। फिर कह रहा है कि जो इसको दूसरे ग्रह पे ले जाया जा रहा है तो वहां पे क्या होगा, यानी टी टू कितना होगा, तो वो भी कितना होगा, टू पाई बटा में एल अपान जी होगा। और यहाँ पे जी क्या कह रहा है कि इस, इस जी के एक बटा नौ हो जा रहा है, यानी एक बटा नौ एक बटा नौ जी हो जा रहा है, यानी यहाँ पे जो जी का मान हो जा रहा है इस पृथ्वी के एक बटा नौ हो जा रहा है। इतना क्लियर है। तो कह रहा है कि यहाँ पे जो आवर्तकाल होगा वो कितना होगा, आवर्तकाल जो होगा वो कितना होगा, यही पूछ रहा है। तो चलिए करते हैं इसको, इसको मान लेते हैं समीकरण दो। देखिए सिंपल से समझिए आप लोग, छोटा सा भा-, छोटी सी भाषा में समझिए कि कोई भी अगर चीज है, ठीक है, और वो दूसरे के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है। क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है। जैसे इस फार्मूले से मैंने पिछले क्वेश्चन में निकाला था, पिछले क्वेश्चन में निकाला था कि जो टी होता है वो जी के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो यदि मैं आवर्तकाल को दो, मतलब दो आवर्तकाल लेता हूं और गुरुत्वीय त्वरण को भी दो लेता हूं, तो आप लोगों ने अक्सर निकाला होगा जो इनके बीच रि-, मतलब निकल के आता है फार्मूला। जैसे मान लेते हैं कोई एक लोलक है जिसका आवर्तकाल इतना है, फिर पुनः इतना है, मतलब अलग-अलग जगहों पे जी का मान अलग-अलग है, तो वहां पे जी वन पे टी वन है और जी टू पे टी टू है, तो उनके बीच रिलेशन हम लोग निकालते हैं तो आता है क्या, T one upon T two बराबर T one upon T two बराबर आता है, कब व्युत्क्रमानुपाती होता है तो क्या आता है, जी टू अपान क्या आता है, जी वन आता है। क्या आता है, G, G two upon G one. यही यदि इसके डायरेक्ट प्रोपोर्शन यानी समानुपाती होता तो T one upon T two बराबर G one upon G two होता। इतना क्लियर है। इतना आप लोगों ने निकाला भी होगा बहुत के बीच, जैसे व्युत्क्रमानुपाती होता है समानुपाती होता है तो निकाला होगा अनुपात तो ऐसे ही आता है। इतना क्लियर है। तो हम लोग को ये समीकरण नहीं बनाना पड़ेगा, डायरेक्ट इसी पे हम लोग सॉल्व कर देंगे, ठीक है। इतना क्लियर है ना। तो इससे आप लोगों को जो ये फार्मूला है इससे आपको ये निकल के आएगा कि जो T one upon T two है ये बराबर होगा किसके, G two upon G one के, G two upon G one के। इतना क्लियर है। और वो भी देखिए यहाँ पे जो ये जी है वो अंडर रूट में है, तो इसको भी किस में ले लीजिए आप लोग, अंडर रूट में ले लीजिए। इतना क्लियर है। इसको सोल्व करेंगे तो इतना ही आ जाएगा, इसको सोल्व करेंगे तो इतना ही आ जाएगा। बस फर्क ये है कि ये जो जी वन है, ये जो जी वन, ये जो पहले समीकरण में ये जी का है पृथ्वी पे है तो उसको जी मान लिए हैं, और ये दूसरे समीकरण में जो जी है ये पृथ्वी के एक बटा नौ है, तो यहाँ पे रख सकते हैं कितना, एक बटा नौ, उसके बाद से जी। इतना क्लियर है। बस यही इस समीकरण को दोनों को सॉल्व करेंगे तो इतना ही आ जाएगा।
और उससे अच्छा है कि आप लोग T one upon T two बराबर G two upon G one होता है। ये कब होता है? व्युत्क्रमानुपात, दो राशियां दी हैं, यदि वो दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होती हैं तो T one upon T two यानी उनको दो भाग दो दो ले लिया जाए, A one A two B one B two, ठीक है, तो उनके जो अनुपात होंगे A one upon A two बराबर B two upon B one हो जाता है। इतना क्लियर है? तो उसी पे हम लोग रख के क्या कर क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। तो जो जीवन है वो किसके बराबर होगा भाई? पृथ्वी पे जो जीवन है वो तो जी होगा, ठीक, और जो जी टू है वो कितना हो जाएगा, तो इस पृथ्वी के एक बटा नौ गुना हो जाएगा। तो वहीं रख दिए हैं, जी वन के स्थान पे जी रख दिए हैं, जी टू के स्थान पे एक बटा नौ रख दिए हैं। और जो टी वन है, ये जो टी वन है ये पृथ्वी पे ही हम लोग का है ना, तो जो टी होता है पृथ्वी पे वो कितना होता है, दो सेकेंड होता है। सेकेंड लोलक का जो पृथ्वी पे आवर्तकाल होता है वो कितना होता है, दो सेकेंड होता है। और गुरुत्व गुरुत्वीय त्वरण कितना होता है, जी, जो यहाँ पे होता है मान दस या नौ दशमलव आठ वो होता है। इतना क्लियर है? तो टी वन के स्थान पर कितना रख सकते हैं, दो सेकेंड, और जी जी टू के स्थान पे एक बटा नौ, एक बटा नौ जी रख सकते हैं। इतना क्लियर है सबको? अब इसी पे सॉल्व करिए। ये वीडियो इसको समझाने में ज्यादा समय लग रहा है आप लोगों को, ठीक ना, आप लोगों को समझाने में इसका समय बढ़ा रहा हूं आपको, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। नहीं तो आप डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, यदि डायरेक्ट आप यहां से सॉल्व करिए, T one upon T two बराबर G one upon G, अरे sorry G two upon G one, और उसके बाद से उसका मान रख के निकाल सकते हैं आप आसानी से, या इस दोनों समीकरण को सॉल्व करेंगे तो यही आएगा। सॉल्व करके देख लीजिएगा आप लोग, इतना क्लियर है। तो चलिए टी वन का मान कितना रखेंगे, दो, क्यों भाई पृथ्वी पे दो सेकेंड होता है आवर्तकाल सेकेंड लोलक का, और दूसरे ग्रह पर ले जा जा रहे हैं यानी टी टू का मान पूछ रहा है, यहां से तो जी कैंसिल हो जाएगा ना, तो कितना हो जाएगा वन अपन नाइन होगा। चलिए टी टू का मान निकालेंगे तो कितना आ जाएगा एक बटा नौ, यानी नौ का वर्गमूल कितना होगा तीन, कितना होगा तीन, और जाके गुणा हो जाएगा तो कितना हो जाएगा छः, एक बटा छः, यही होगा ना, एक बटा छः, वो भी कितना आएगा वन अपन टी बराबर इतना आएगा। यहाँ पे सॉल्व नहीं कर रहे, आगे कर दे रहे हैं, ठीक ना, यहाँ से करेंगे इसका, देखिएगा बढ़िया से समझा दे रहे हैं डिटेल में। इसको करेंगे तो कितना हो जाएगा एक बटा तीन हो जाएगा। आईसी का तिर्यक गुणा करके लिखे थे, इसका तिर्यक गुणा किए थे तो हम इसका नहीं किए थे, बस इसका कर दिए थे, तो एक बटा टी टू बराबर एक बटा छः ये लिखे थे। लेकिन यहाँ से यहाँ दोनों का तिर्यक गुणा कर दें तो ये हो जाएगा टी टू बराबर दो तिया छः, यानी जो आवर्तकाल होगा वो कितना हो जाएगा छः सेकेंड हो जाएगा। कितना हो जाएगा छः सेकेंड। देखिएगा पृथ्वी पे दो सेकंड होता है किसका, सेकेंड लोलक का, लेकिन उसको दूसरे ग्रह पे ले जाएँगे जहाँ जी का मान अलग हो तो वहाँ पे आवर्तकाल का मान बदलेगा, क्योंकि जी पे निर्भर करता है। वो भी कैसे, तो व्युत्क्रमानुपाती निर्भर करता है। तो यदि जी को एक बटा नौ कर रहे हैं तो कितना हो जा रहा है हम लोग का मान, टी टू का मान वहाँ पे आवर्तकाल कितना हो जा रहा है, तो छह हो जा रहा है। यदि यहीं पे इसका एक बटा छह करे तो कुछ और आएगा, यहीं पे अगर इसको बढ़ा दे, दो गुना कर दे, तीन गुना कर दे तो वहाँ पे कुछ और मान आएगा, ठीक है। तो यदि एक बटा नौ करते हैं तो मान कितना आएगा आवर्तकाल का, छह सेकंड हो जाएगा। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं कौन सा सही है। तो जो पंद्रह का पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है उसका ऑप्शन नंबर छह सेकंड ना, ऑप्शन नंबर डी सही है। क्या है, ऑप्शन नंबर डी क्या है, करेक्ट है, ठीक है। थोड़ा इस पंद्रह नंबर क्वेश्चन को समझाने में ज्यादा समय लग गया हो तो उसके लिए क्षमा चाहते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को समझाने के लिए इतना डिटेल में बताया हूँ, ठीक है। नहीं तो मैं ये समीकरण ही बनाकर इसको सॉल्व करके कर दिया होता। इसको और छोटा करने के लिए समझाने में तो बड़ा लग रहा है, दिखने में बड़ा लग रहा है, लेकिन आप लोग अगर समझ गए होंगे तो आपको करने में बहुत ही कम समय लगेगा। इतना क्लियर है ना? तो इसको नोट करिएगा। हम लोग बढ़ते हैं सोलह नंबर सवाल की तरफ, ठीक है। सुनिएगा सोलह नंबर सवाल को। कह रहा है कि एक कंपित वस्तु एक सेकेंड में 240 कंपन करते हैं, यानी 240 कंपन करने में कितना समय लग रहा है, एक सेकेंड लग रहा है। कह रहा है कि वायु में ध्वनि की चाल 220 मीटर पर सेकेंड हो, यानी वायु में ध्वनि की जो चाल है 320 मीटर पर सेकेंड हो, तो कंपित वस्तु के द्वारा किए गए 15 कंपनों में, किए गए 15 कंपनों में वस्तु, सॉरी क्या हो, वायु में ध्वनि कितनी दूर जाएगी, जो ध्वनि है वो कितनी दूर जाएगी, कब, 15 कंपन करने में, यानी एक सेकेंड में 240 कंपन करती है, ठीक। तो 15 कंपन में वो कितनी दूर जाएगी, क्या पूछ रहा है, दूरी पूछ रहा है, कितनी दूरी जाएगी, यानी दूर कितना जाएगी। तो देखिए दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणते क्या होता है, समय होता है। चाल बराबर क्या, दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणते समय। तो चाल तो दे दिया है 320 मीटर पर सेकेंड, दूरी पूछ ही रहा है, हम लोग को समय निकाल लेते हैं कि 15 कंपन करने में कितना समय लगेगा, तो हम लोग आसानी से निकाल देंगे कि वो कितना दूर जाएगी। तो चलिए निकालते हैं, कैसे निकालेंगे, तो देखिएगा दिया है 240 कंपन करने में जो समय लग रहा है, जो समय लग रहा है 240 कंपन कम, कम करने में वो कितना लग रहा है, एक सेकेंड लग रहा है। तो हम लोग निकाल दे एक कंपन करने में जो समय लगेगा वो कितना हो जाएगा, तो एक बटा कितना हो जाएगा, 240 सेकेंड हो जाएगा।
लेकिन पूछ रहा है कितना, पंद्रह कंपन में, तो पंद्रह कंपन में कितना समय हो जाएगा हम लोग का, पंद्रह कंपन में कितना हो जाएगा, एक बटा दो सौ चालीस गुणे पंद्रह। ऐसे निकालते हैं हम लोगों ने कि पंद्रह कलमों का दाम इतना है तो चौबीस कलमों का दाम कितना होगा, तो एक कलम का दाम निकालते हैं, फिर ऐसे करते हैं, तो वही प्रोसेस है। तो निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, गुणा करिए इसमें, तो एक बटा पंद्रह दूना तीस अधिक हो जाएगा ना, पंद्रह एकम में पंद्रह, यानी दो सौ चालीस में भाग करना है किससे, पंद्रह से, तो पंद्रह एकम में पंद्रह कितना हो जाएगा, नौ जीरो और पंद्रह छक्का नब्बे, यानी कितने बार जाएगा, सोलह बार, तो एक बटा सोलह सेकेंड हो गया। तो पंद्रह पंद्रह कंपन करने में कितना समय लगेगा, एक बटा सोलह सेकेंड लगेगा। समय निकल गया, चाल दिया है, दूरी आसानी से निकाल सकते हैं। तो दूरी निकालेंगे, यानी जो ध्वनि की दूरी हो जाएगी, ध्वनि की दूरी होगी, यानी पंद्रह कंपन में ध्वनि कितनी दूर जाएगी, तो क्या हो जाएगा, तो 320 और गुणे समय कितना, एक बटा सोलह, घटा दिए सोलह दूना बत्तीस, यानी कितना आ गया बीस, और दूरी का मात्रा मीटर, दूरी का मात्रा मीटर, यानी जो ध्वनि है वो कितना दूर चली जाएगी, 20 मीटर दूर चली जाएगी। ठीक है, कितने कंपनों में, तो 15 कंपनों में। समझ में आया, बहुत आसान था ना ये। दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणते समय। हम लोग को समय चाल दिया था, समय बस निकालना था, तो दो सौ चालीस समय कंपन करने में एक सेकंड लग रहा था, तो हम लोग निकाल दे कि एक कंपन करने में कितना समय लगेगा, तो एक बटा दो सौ चालीस। लेकिन हम लोग को निकालना कितना है, पंद्रह कंपनों में, तो पंद्रह कंपनों के लिए निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, एक बटा सोलह, और उसी समय का मान रखे इस फार्मूले में आसानी से दूरी निकल के आ जाएगी। तो इतना सबको क्लियर है। चलिए सोलह नंबर सत्रह नंबर सवाल की तरफ चलते हैं। तो देखिए सत्रह नंबर सवाल क्या कर रहा है कि वायु में दो तरंगों की आवृत्तियों का अनुपात चार संबंधे तीन है, इनकी तरंगदैर्ध्यों का अनुपात होगा। देखिए भाई अनुपात की बात आ रही है तो आप ऐसे ही मार सकते हैं। वायु में दो तरंगों की आवृत्तियों का अनुपात कितना दिया है, चार संबंधे तीन, पूछा है किसका, तरंगदैर्ध्यों का, तो क्या करते हैं, अनुपात को पलट देते हैं। तो क्या है, चार संबंधे तीन दिया है, जो सेवेंटी क्वेश्चन है उसका अनुपात दिया है चार दस, चार संबंधे तीन, तो जो तरंगदैर्ध्यों का अनुपात होगा, यानी जो पूछ रहा है उसका अनुपात क्या होगा, तो तीन संबंधे चार, यानी सीधे इसको पलट देते हैं, तीन यहाँ पे आ जाएगा, चार यहाँ पे चला जाएगा, तो जो आपका ये आंसर होगा आपका क्या होता है, यही निकल के आ जाता है। ठीक है, आपका दिया था आवृत्तियों में अनुपात ही दिया था ना, आवृत्तियों अनुपात दिया था, तरंगदैर्ध्यों में पूछ रहा है, तो सीधे क्या करेंगे, पलट देंगे। तो देखिए ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, सत्रह का चार संबंधे दिया है, बल, बदल देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन संबंधे चार, यानी ऑप्शन नंबर आपका क्या, बी, जो सत्रह है वो आपका ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट है।
इतना क्लियर है ना? तरंग हो, ध्वनि हो, अनुपात दिया हो, दूसरे का अनुपात पूछे, अनुपात को बदल दीजिए। मैंने बार बार यही कहा है। तीन क्वेश्चन आ गए ना, देख ही लीजिए, आप लोगों ने आंसर भी मिला लीजिए, क्या होगा, वही आंसर क्या होगा, सही होगा। कितना, तीन संबंध चार। तो नोट करिएगा, बढ़ते हैं अठारह नंबर सवाल की तरफ। चलिएगा अठारह नंबर क्वेश्चन की तरफ। सुनिएगा अठारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसी तरंग की तरंग दैर्ध्य अधिकतम है। किस तरंग तरंग की तरंग दैर्ध्य अधिकतम है? अवरक्त किरणों का, पराबैंगनी किरणों का, या रेडियो तरंगों का, या एक्स किरणों का। तो ये सब है हमारी विद्युत चुंबकीय तरंगे और इसका हम लोगों ने एक डायग्राम बनाया है। तो उस डायग्राम को आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो उसमें से जो ऊपर जो है सबसे ऊपर उनकी जो तरंग दैर्ध्य है सबसे मतलब अधिक है और वहां से घटते हुए क्रम में आई है। तो उससे अगर आप लोग देखेंगे मिलाएंगे तो जो रेडियो तरंगे होती हैं उनका जो तरंग दैर्ध्य होता है दस घात पाँच से लेकर दस घात माइनस एक मीटर तक होता है। और ये जो तीन किरणें हैं अवरक्त किरणें, यानी जो उसमें जगहों से निकलती हैं वो अवरक्त किरणें होती हैं, जैसे सूर्य का प्रकाश जो आता है वो अवरक्त किरण किरण है, ठीक ना। तो उसका जो तरंग दैर्ध्य होता है रेडियो तरंगों से क्या होता है, कम होता है। फिर एक्स किरण है उनका भी क्या होता है, रेडियो तरंगों से क्या होता है, कम ही होता है। और फिर पराबैंगनी किरण हैं उनका भी रेडियो तरंगों से क्या होता है, तरंग दैर्ध्य कम होता है। तो जो हम लोग का 18 है, क्वेश्चन नंबर 18, उसका ऑप्शन नंबर क्या कौन सा सही हो जाएगा, सी। क्यों अधिकतम पूछा है तो इन चारों किरणों में से जो रेडियो तरंगे होती हैं उनका तरंग दैर्ध्य क्या होता है, अधिकतम अधिक होता है। और वो भी कितना होता है, ऑप्शन नंबर सी है, कौन सा, रेडियो तरंग, रेडियो तरंग, और वो भी कितना होता है, तो दस घात पाँच से लेके दस घात माइनस एक मीटर तक होता है। इतना क्लियर है? आप लोग डायग्राम देखिएगा, उसमें रेडियो तरंगों की जो तरंग दैर्ध्य होती है, ये जो ऑप्शन के अनुसार जो तरंग तरंग अरे सॉरी जो तरंगे दी हैं उनसे क्या होगी, अधिक होगी। किसकी, रेडियो तरंगों की। इससे भी अधिक किसकी होती है, तो छह तरंगों की होती है। किसकी होती है, छह तरंगों की। इतना क्लियर है? तो 18 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो गया, सी। चलिए देखते हैं 19 नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है। तो 19 नंबर का क्वेश्चन सुनिएगा, कह रहा है कि दैशिक संकेतों के लिए प्रयुक्त होती है। दैशिक संकेतों के लिए कौन सी तरंग तरंगों का प्रयोग करते हैं, तो पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग करते हैं। देखिएगा यहाँ पे दैशिक का मतलब मुझे भी नहीं पता है, लेकिन इतना मैंने पढ़ा था कि दैशिक तरंगों का जो प्रयोग किया जाता है उसमें कौन सी तरंग का प्रयोग किया जाता है, तो पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। तो जो 19 नंबर सवाल है उसका ऑप्शन नंबर ए क्या है आपका, सही है, कौन सी, तो पराबैंगनी किरणों का प्रयोग किया जाता है। किसमें? तो दैशिक संकेतों में। दैशिक का मतलब मुझे नहीं पता है, ठीक है? अगर मालूम होता तो मैं आप लोगों को यहीं पे बता देता, नहीं तो जानना ही होगा तो मैं इसके बारे में पढ़कर या किसी से मतलब बड़े गुरुजनों से पूछकर अब मैं बता सक, बता दूँगा आप लोगों को, ठीक ना? तो जो 19 नंबर सवाल है उसका ऑप्शन नंबर एक क्या है? करेक्ट है। इतना क्लियर है? भाई मैं आप लोगों को झूठे क्यों बहलाने जाऊँ, जिसके बारे में ना पता हो तो झूठ मूठ का क्यों ज्ञान दूँ? तो 20 नंबर का क्वेश्चन सुनिएगा, ठीक ना? 19 का ए है, 20 सुनिएगा, 20 नंबर सवाल का क्या कर रहा है बीसवा, कह रहा है कि एक कंपित कण का आवर्तकाल जीरो दशमलव जीरो एक सेकेंड है, इसकी आवृत्ति होगी। बहुत ही आसान है, टी का मान दिया है जीरो दशमलव जीरो एक, एन बराबर क्या कर रहा है पूछ रहा है, तो इनके बीच रिलेशन क्या होता है, तो एन बराबर क्या होता है वन अपान टी, क्या होता है वन अपान टी। तो चलिए निकालते हैं एन का मान, तो वन और टी का मान कितना दिया है जीरो दशमलव जीरो एक, तो दशमलव को हटाने के लिए क्या करेंगे, ऊपर नीचे सौ से गुणा करेंगे तो दशमलव हट ही जाएगा, तो एन का मान निकल के कितना आ गया सौ, क्या होता है इसका मात्रक हर्ट्ज, तो जो एन है वो कितना आ जाएगा सौ हर्ट्ज। तो जो बीस नंबर सवाल है आपका कौन सा सही हो जाएगा सौ, कंपन प्रति सेकेंड या हर्ट्ज, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है बी। ये बहुत ही आसान था, ठीक है ना, टी बराबर दिया है, एन बराबर पूछ रहा है, सिर्फ इस पे रखिए आपका मान निकल के आ जाएगा। तो एन बराबर कितना आया सौ हर्ट्ज। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, ठीक है। यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, और जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इससे क्या होगा कि जो हम लोग नए नए वीडियो अपलोड करेंगे उसके नोटिफिकेशन आपको क्या होंगे, मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, बीस तक ही। अगले वीडियो में मिलेंगे अगले सवाल के सवाल के साथ, वो भी कहाँ से, इक्कीस से, ठीक है।